नमस्कार वीवर्ज आपका स्वागत है हमारे चैनल राइटिंग मेंटोस पर आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं गाए पर दस लाइन निबंद मेरे प्यारे वीवर्ज आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे सब्सक्राइब करें और साथ ही नोटिफिकेशन बेल भी प्रेस करें तो चलिए आज के विशे को आरम करते हैं आज का हमारा विशे है गाए गाए पर आज हम दस लाइन क्या लिखेंगे निबन So, number one नमबर टू गाए काली कॉमा सफेद कॉमा बूरे कॉमा लाल एवं इतकबरी रंग इ होती है नमबर त्री गाए खे चार पैर दो सींग कॉमा चार थन और एक लंबी पूंच होती है नमबर पूर गाए घास चारा और भूसा आती है नमबर पाइव गाए हमें दूद देती है नमबर शेक्स गाए का दूद अत्यांत स्वादिश्ट होता है गाए का दूद अत्यांत स्वादिश्ट होता है नमबर शेवन गाए गाए के दूद से दही पनीर मक्खन गी और निथाईयां बन्ती है नमबर शेवन गाए के घर को गाए के घर को गोशाला कहते हैं नमबर नाइन गाए के गोबर और गोब मूत्र बहुत उपियोगी होता है नमबर टैन भारत देश में जाए को गोब माता भी कहते हैं तो चलिए इसे पढ़ते हैं हमारा विशे था गाए तो चलिए गाए पर निबंत रीट करते हैं नमबर वन गाए एक पालतू पश्यू है नमबर दो गाए काली सफेद भूरे लाल एवं चितकबरी रंकी होती है नमबर तीन गाए के चार पैर, दो सींग, चार थन और एक लंबी पूँच होती है नमबर पोर गाए घास, चारा और भूसा खाती है नमबर पाइव गाए हमें दूद देती है नमबर सेक्स, गाए का दूद अत्यांत स्वादेश्ट होता है नमबर सेवन गाए के दूद से दही, पनीर, मक्खन, घी और मिठाईयां बनती है नमबर एट गाए के घर को गौशाला कहते है नमबर नाइन गाए के गोबर और गोमूत्र बहुत उप्योगी होता है नमबर टैन भारत देश में गाए को गोमाता भी कहते है धन्यवाद दोस्तो यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को प्लीज शेयर और सब्सक्राइब करें